तो चलिए आज बनाते हैं बहुत ही सिंपल वाले ब्रेड के पकौड़े, बट बहुत सारी टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। तो सबसे पहले ये देखिए, इसमें सॉफ्टनेस और फ्लेवर ऐड कर रही हूँ। ग्रीन चिल्ली डाल रही हूँ, तीन से चार बड़ी रैंडमली कोर्स सी काट के डाल रही हूँ। साथ में डालूँगी अदरक का एक टुकड़ा और डालूँगी लहसुन बिना छिलका उतारे। तो इसको क्या करने वाली हूँ ना मैं, इसको मैं पीस लूँगी, इससे ब्रेड का पकौड़ा मैं कोई आलू वगैरह वाला नहीं बना रही हूँ, मैं सिंपल वाला बना रही हूँ, बट फिर भी बनता इतना यमी और सॉफ्ट। ये लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पानी बना लेंगे हम पेस्ट करके, इसमें पानी ऐड करके, यानी कि इसका जो एक्सट्रैक्ट होता है ना वो निकाल के हम बेसन में डालेंगे। तो इधर मैंने बेसन ले लिया है, तो बेसन डाल लेंगे। आप अपना जितना ब्रेड का पकौड़े आप बना रहे हो उसके अकॉर्डिंग आप बेसन ऐड कर सकते हो। यहाँ मैंने साढ़े तीन कप बेसन लिया है और इसमें हम डालेंगे नमक, आधा चम्मच लगभग मसाला डाल दिया। ये मैंने नमक, मिर्च और मसाला, जीरा भी डाल सकते हैं या फिर आप हींग भी डाल सकते हो, आप अपने फ्लेवर चाट मसाला भी डाल सकते हो, या फिर ब्रेड पकौड़े के तो ऊपर से भी चाट मसाला अच्छा लगता है। तो ये मैंने सारा कुछ ऐड कर दिया है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसमें वो छान लेंगे सारा जो हमने लिक्विड बनाया है, जो एक्सट्रैक्ट कर रही हूँ मैं हरी मिर्च और अदरक और लहसुन का, बहुत अच्छा यकीन मानिए फ्लेवर भी देता है और लहसुन से ना सॉफ्टनेस भी आती है और एक अलग तरह का टेक्सचर और फ्लेवर आ जाता है। ये सारा बीच में इसलिए नहीं डालेंगे क्योंकि एक तो हमने छिलका भी ऐड किया और ये मुंह में आता हुआ ब्रेड पकौड़े में अच्छा भी नहीं लगेगा। आप वैसे चाहें तो ग्रीन चिल्ली को, प्याज को बारीक काट के डाल सकते हैं बैटर में, बट और आप चाहें तो इसमें ब्रेड ब्रेड में पकौ उसकी आलू या पनीर की स्टफिंग भी कर सकते हैं। बस मेथड यही रहेगा, स्टफिंग कर देंगे। तो ये तैयार है, तैयार नहीं है अभी मैं इसको करूँगी बीट विस्कर के साथ, क्योंकि इसमें लम्प्स नहीं रहने चाहिए। अगर लम्प्स रह जाते हैं ना तो वो सूखा हुआ बेसन बाद में निकलता है। आप चाहें तो इसको आधा घंटा रेस्ट पे भी छोड़ सकते हैं। ये मैंने ब्रेड लिए हुए हैं, इसको ये मैंने सैंडविच ब्रेड लिए, वाइट ब्रेड लिए। वैसे आम तौर पे मैं वीट ब्रेड यूज़ करती हूँ, आटा ब्रेड यूज़ करती हूँ, ब्राउन वाली। तो इसको लंबे भी काटे हैं, कुछ मैंने चौकोने भी काटे हैं। आप कोई भी शेप, त्रिकोण भी काट सकते हो, आप कोई सा भी शेप काट सकते हो। आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो आप अलग-अलग बड़ी मज़ेदार कोई स्टार, कोई किसी भी शेप में काट सकते हो। तो ये देखिए मैंने काट लिए हैं इसके बहुत सारे पीसेस। तो बस अब करना क्या है, उधर मैंने तेल की कढ़ाई बाय that time मैंने चढ़ा दी है। आप जौन सा भी तेल यूज़ करते हैं या रिफाइंड ऑयल यूज़ करते हैं, जो भी घी यूज़ करते हैं, आप उसको गर्म करने इतने में चढ़ा दीजिए। तो बस इसमें डिप करेंगे पको बैटर में और ये देख लीजिए कंसिस्टेंसी भी आप देख सकते हो। आप इससे मोटा भी ले सकते हो अगर आपको बेसन ज़्यादा पसंद है। तो मैं इसी फ्लोई, हल्की सी फ्लोई है, बहुत फ्लोई कंसिस्टेंसी नहीं है, बस छोड़ते जाएंगे। ये देखिए बहुत, अगर आपका बैटर बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा तो बूंदी बनने लग जाएगी इसमें, तो वो नहीं बन रही है, मतलब मेरा बैटर बिल्कुल सही है। तो बस इसमें मैं डाल दूँगी। अभी इसको पलटेंगे नहीं, हिलाएंगे नहीं। जब ये थोड़ा सा सेट हो जाएगा ना तब हम इसको हिलाएंगे, नहीं तो ये ख़राब हो जाएगा, जो बेसन चढ़ा हुआ है वो उतर जाएगा और आपकी करछी या पलटा या जो भी छलनी ले रहे हो आप उसको लग जाएगा। ये देखिए बहुत अच्छे से हमने करा, इसको पलटा तो मज़ेदार से ब्रेड पकौड़े, खुशबू इतनी अच्छी आ रही है। तो बस ये क्विक सा स्नैक है जो हम जब मर्ज़ी चाहे हम बना के खा सकते हैं। इजी भी है और क्विक भी है और टेस्टी भी लगता है। आप सॉस के साथ या इमली की चटनी के साथ, आप किसी भी चीज़ के साथ इसको परोस सकते हैं। तो हरी चटनी के साथ भी बहुत टेस्टी लगता है। तो ये देखिए एक बैच, कुछ बैचेस पहले मैंने निकाल लिए हैं, कुछ बैचेस अब मैं निकाल रही हूँ। बहुत ही मज़ेदार सॉफ्ट सा pakora बना है मेरा, तो ज़रूर ट्राई करिए। अगर आपको मेरी वीडियोस लगती हैं अच्छी तो लाइक शेयर कमेंट तो बनता है।